कि ऐसे हैं आप लोग उमीद है अच्छे होंगे और आज की लेक्चर को भी इंज्वाइब करेंगे हम लोग स्विल प्रोसुजर कोड के सीरीज पे चल रहे हैं और आज इस एपिसोड में डिसकस करने वाले हैं और एलेवन से जुरेवे रूल्स पे और स्पेसिफिकली हम लोग आज डिसकस करेंगे जिस रूल्स पे उसका संबंध होगा डिस्कवरी और फैक्ट बाई इंटेरोगेटरी से जी हां ओडर एलेवन दो पार्ट में होगा यह पहला पार्ट है और ऑडर एलेवन जब भी हम लोग पढ़ेंगे तो इसके साथ साथ हमको सेक्शन 30 को भी पढ़ना है और सेक्शन 30 से जरौवा जो भी जानकारी है जो भी सेक्शन 30 कह रहा है वो सभी बाते मैंने आपको justification में मिलेगा आप उस link पे क्लिक करके चुन जरूर देखो इस लिक्शर को देखने के बाद आप आज के अपिसोड को देखना आपका हर एक प्रोविजन discovery interrogatories से खत्म हो जाएगा और एक समस्या दूर हो जाएगी और अगर आपने order 1 से order 10 तक lectures को नहीं देखा है तो आपको ये सभी orders का link description में मिलेगा आप उस link पे click करके आप उन सभी lectures को देखो अगर आप कि सीवी राज्जी के judicial exam का तयारी कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ज़ समझना बहुत आसान हो जाएगा तो आप लेक्चर जो जिसका link description में है उस पे click करो जल्दी से जाओ देखो अगर आप मुझे इस्टा पर follow करना चाहते हो तो उसका link description में है किसी पस्तल क्रिक के लिए law से जूरे हुए किसी भी पस्तल क्रिक कर सकते हो आप जडिसल गूरूप से जुडना चाहते है वाटसाप जूडिसल गूरूप से तो आपको उसका link मिल जाएगा description में आप को कि आपको बटन को सब्सक्राइब कीजिए जैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि डेली लेक्च्टर आपको मिल सके अगर आपको कोई समस्य है loss related तो आप बेजी चक कमेंट बॉक्स कमेंट जरूर कीजिए तो चलि स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को तो हम लोग आज डील करने वाले हैं order 11 के rules पे और यह जो part first है order 11 का इसमें हम लोग discovery of fact पे focus कर रहे हैं और discovery of fact by interrogatories जैसे कि मैंने आप पहले भी कहा हम लोगों ने इस just previous lecture में briefly discuss किया है आप जरूर देखो लेक्चर को तो सबसे पहला point सबसे पहला rule order 11 rule 1 discovery by interrogatories तो इस rule 1 के कह रहा है order 11 का आप यह समझो कहता है कि discovery का मतलब क्या होता है यह सभी बाते मैंने आपको just previous lecture में बताया है तो आप पहले previous lectures देखो उसके बाद आज की episode को देखना आप पर clear हो जाए पुड़ा concept तो हमनों मूलबूत बात पे चलेंगे discovery का मतलब होता है मैं फिर बता देता हूं कि अगर adverse party अपने case को fully disclose नहीं कर रहा है तो ऐसे अवस्था में जो दूसरा party है adverse party को compelled करेगा कि वह अपने case को fully disclose करेगा इसके लिए वह means का इस्तमाल करेगा वह discovery होगा और discovery कैसे होगा तो बाइव इंटरोगेटरीज डिस्कवरी दो चीजों का होता एक fact का और document का आज का रेक्चर तो discovery बाइंटरोगेटरीज तो plaintiff defendant को defendant plaintiff को सर्व करेगा इंटरोगेटरीज और और कंपेल करेगा कि जो भी तक्थे वह अभी तक अपने पास रखा है बिफोर कोट प्रिद्यूज नहीं किया है उस तक्थे को प्रस्तूत करें कोट में plaintiff defendant को कह सकता और defendant plaintiff को कहेगा कैसे कहेगा तो by way of application and application must be in writing और application must be filed आफ्टर टेकिंग प्रेयर पर्मीशन आप दी कोट तो interrogatories का मतलब होता है questionnaire questions होता interrogatories का मतलब तो यहाँ पर आपको जो दो बात ध्यान देनी है वो यहाँ कि एक party एक से अधिक set of interrogatories से पर्पस पे नहीं served कर सकता है दूसरे party को दूसरा point कि interrogatories का संबंद जब भी होगा तो issues in dispute से होगा जिस fact को लेके जिस issues को लेके विवाद है parties की बीच में उसी संबंदित होना चाहिए interrogatories तो यहीं है आपका order 11 rule 1 अब आगे बढ़ते हैं आते हैं पार्ट रूल 2 पे रूल 2 कहता है particular interrogatories to be submitted मतलब अगर माल लेते हैं दो पक्ष है एक प्लेंटीफ है एक defendant है तो प्लेंटीफ अगर सब्ड कर रहा है interrogatories तो यहाँ पे interrogatories served करने के पीछे का उद्यसा discovery का discovery मतलब कि यह जो अपने पज़ेसर में fact या document को रखा है उसको disclose करे ताकि यह अपना case तरीके से लर सके तो यहाँ पे जिस party को जिस interrogatories served करना है जिस specific purpose पे उसी specific purpose को mention करते वे question को mention करते वे discovery के लिए interrogatories का application file का इस party के द्वारा यह आपको ध्यान देना है तो यही है rule 2 अगर आते है rule 3 पे rule 3 कहता है कि अगर मालत irrelevant fact पे interrogatories served हो चुका है या फिर interrogatories proceeding को suit के proceeding को delay करने के लिए filed हुआ है तो यहाँ पर जो cost होगा जो खर्च होगा interrogatories का वो पे कोन करेगा जो party in fault है कि अगर डिफेंडेंट हो यह प्रेंटिफ हो यही है rule 3 आगे पर यह याद हो जाना चाहिए आपको rule आप बस ध्यान से दखो और जस्ट प्रिविएस लेक्चर को देखो और आज के एपिसोड को देखो आपका order 11 का rule याद हो जाएगा आपको बस अपने पास लेक्चर को देखते हैं वागव बेरेंट जरूर रख लेना है आ तो देखें रून एका रूर में जो इंट्रोगेोटरी का वह रूड़ को और उस्कख तॉम होगा ऒल सब्भा he अब आते हैं a रूल फाइब की आगर मुति हैं जिस पार्टि को इंटरो गेटरी compar वह रहा है वह पाठी अगर कोर्पूरेशन है तो इस कीस में उस काइब अफिसर इंचार्ज होग दो फोगा उसससर दोल्गा इंटरो मिट्री इस यह है रूल good 50k राते हैं है जिस पार्टी को इंटरफेट्री ती साख हुआ वा है। प्लेंटीफ ने इंटरफेटिर इस धिया है सवर किया डिफंडेंट्ट को जिस إभंडेंट्र Кो टम्रस डिफंडेंट्री कि इंट्रोगेटरिस को लेके आते हैं रूल सब्सक्राइब करता है कि जिस जिस ग्राउंड का जस्ट मैंने आपको जिक्र किया है उस ग्राउंड पे इंट्रोगेटरिस को सेट असाइड भी किया जा सकता है उस ग्राउंड पे खारिज भी किया जा सकता है लेकिन खारिज करने के लिए जिस डेट को सब्ड़ हुआ इंट्रोगेटरिस उस डेट से साथ दिन के भीतर apply कर देना है for setting aside interrogatories यह आपको note करना है कि साथ दिन के भीतर setting aside के लिए जाना होगा अब आता है rule 8 rule 8 क्या कहता है कि अगर हम interrogatories का जवाब देंगे that means कि अगर interrogatories हमको सब्द हुआ है तो अगर हमको जवाब देना है तो हम किसे देंगे तो by way of affidavit और by way of affidavit जो हम जवाब देंगे उस interrogatories का तो कितना time period के वी दिन तो 10 दिन के भीतर हमको जवाब देना होगा उस interrogatories का जो हमको सब्द हुआ है opposite party के द्वारा मुझे अब आते है rule 9 क्या फॉर्म क्या फॉर्म होगा इस selected provision की जानकारी आपको मिलेगी order 11 rule 9 से और फॉर्म वही होगा जिसका जिक्र आपको CPC के schedule में किया गया है आगे बरते हैं rule 10 पर आते है rule 10 कहता है कि आप objection नहीं खा सकते हो उस effort को लेके insufficiency के ground पर आगे बरिये और आज की last rule पर आईए आता है rule 11 का rule 11 क्या कहता है order 11 का अगर interrogatories का party जिसको सब दुआ interrogatories को जवाब नहीं दे रहा है तो court यहां उसको order करेगी कि वो जवाब दे अगर जवाब दे चुका है तो और परियाब जवाब देने के लिए भी उसको आदेस court दे सकती है यह होता है rule 11 के according अब उसको तो डीटेल में समझे plaintiff ते defendant को interrogatories दिया defendant को interrogatories का जवाब देना था defendant जवाब नहीं दे रहा है तो इसकी लिए plenty फिर code में अपलाई करेगा कि defendant जवाब नहीं दे रहा interrogatories का है code आदेस करेगी और code जवादेस करेगी तो defendant को जवाब देना होगा और अगर दूसरा case कि defendant ने जवाब दिया है लेकिन वो परियाब नहीं है तो फिर से code जवादेस को कि आप परियाब जवाब दो उस इंटेरोगेटर इसका तो यह हो गया rule 11 order 11 का दोस्तों अब आचुका है lecture को conclude करने का time हम लोगों ने इस lecture में क्या क्या discuss किया हम लोगों ने basically discuss किया है provision ready to discovery of facts और discovery of facts जो little provisions है वो order 11 rule 1 से rule 11 तक ही है rule 12 से आयता discovery of document के बारे में provisions है तो उसको हम लोग next part में discuss करेंगे तो दोस्तों आज लेक्चर में जना ही आपका आप तक मासाद बने रने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद